नमस्कार, मैं हूँ गोपी कृष्ण साहू और आप देख रहे हैं मीडियर उनिफोर न्यूज बलरामपूर जीले में हुए दीन दहाडे दमपत्ती की हत्या के मामले में पुलिस को बड़ी सफलता हासिल हुई है पुलिस ने दो आरूपियों को ग्रफ्तार कर लिया है धारदार हत्यार से मार कर हत्य की असंका जताई जा रही थी इस मामले में आज बलरामपूर पुलिस ने बड़ी सफलता हासिल करते हुए मामले का खुलासा कर दिया है पुलिस ने इस मामले में दो आरूपियों को गिरफ्तार किया है दोनों ही आरूपी मृतकों के समधी और दामाद हैं आपको बता दे कि पिछले 25 मार्च को पस्ता थाना चेत्र में उलिय जंगल में रहम तुला और एसून नीशा की कोदो डिपा संकरगर मार्ग में लास बरामद हुई थी इस डबल मडर के मामले में पुलिस ने बड़ी काम्याबी हासिल की है मृतकों के दामाद प्यारे मुहमद और समधी निजाम अनसारी ने इस वारदात को अंजाम दिया था जानकारी के अनुसार मृतकों के बेटी की चादी के बाद सही मृतकों की दोनों ही आरोपियों से ठीक नहीं बनती थी और इसी बात में लगातार विवाद होते रहता था इस मामले में निरास होकर दोनों आरोपियों ने मडर की प्लानिंग की और धारदार हत्यार से उन्होंने मडर की इस घटना को अंजाम दिया वल्रामपूर पुलिस अधिक्चक रामकृष्ण साहू ने इस मामले का खुलासा करते हुए बताया कि पुलिस ने 12 घंटे के बीतर इस मडर की गुत्ती सुलजा लिये और आरोपियों को गिरफतार कर जेल भेज दिया गया है आपका बासीन से और आपिस बासीन की तरफ से और आपके जंगल की तरफ जू है फिर इंका इंतिार करते रहे और जैसे जह वहां पर पहुछे उंको रोग करके बात करने की कोशी च्ठ किया और मोटरसाइकल में जैसे चढ़ने लग गयुए उन्हों ने प्राइजन होस्पिटल विश्विस्तरी मर्टी स्पैशालिटी होस्पिटल अब राइपर के रहे देस तलमे उपलब जटल ऑपरेशन ग्रिटिकल केर वहा दोनेक एमर्जेंसी से वाएं आपकी हर बिमारी का संपून इलाज वराइजन होस्पिटल जल्वियार कॉलोनी कट लाइपर